हेलो फ्रेंड्स, Bioworld में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि आप लोग का जो Bihar paramedical 2020 वाला स्टूडेंट counselling होगा या नहीं होगा, ठीक है। मैं वीडियो नहीं बनाता इसलिए बनाया हूं क्योंकि सारे स्टूडेंट का जो है धैर्य हो रहा है, ख़त्म हो रहा है, क्योंकि आईटीआई का जो एग्ज़ाम सबसे लास्ट में लिया गया था उनका counselling का डेट दे दिया गया है। साथ ही जो आप लोग के साथ जो एग्ज़ाम हुआ था पॉलिटेक्निक का, बहुत सारे स्टूडेंट तो पॉलिटेक्निक भी साथ में दिए होंगे एग्ज़ाम, उनका भी counselling date आ गया है सामने। और ये paramedical का क्यों नहीं आ रहा? तो फ्रेंड्स, आप लोग को याद होगा कि मैंने बताया था आप लोग को कि ये एग्ज़ाम जो है एक जो है राजनीति के तहत लिया गया है, ठीक है। तो ये भी एक जरिया हो सकती है counselling नहीं होने का। और दूसरा कारण क्या है ये भी मैं बताने वाला हूँ। मैं वीडियो इसलिए लाया हूँ क्योंकि यूट्यूब पे जो है बहुत सारा रायता फैल चुका है कि आज होगी paramedical की counselling, इस डेट को होगी paramedical की counselling. मैं सोचा था कि जब नोटिस आएगी बोर्ड की तरफ से तब बना दूंगा और सबको बोल दूंगा कि ये ये चीज़ आप जो है रेडी रखो counselling के लिए, ठीक है। बट लाना पड़ रहा है क्योंकि सारे के सारे स्टूडेंट मैसेज कर रहे हैं कि कब होगा कब होगा, क्योंकि सब टीचर बोल रहे हैं कि आज होगा बट वो हो नहीं रहा है। तो दोस्तों हुआ ऐसे कि सबसे पहले तो मैंने बताया कि राजनीति का भी शिकार है ये एग्ज़ाम, ठीक है। और दूसरी बात मेन इम्पोर्टेंस है कोरोना, ठीक है। कोरोना लेकर जो है ऑफिस अभी पूरी तरह से कार्य नहीं हो रही, फिफ्टी परसेंट जो है स्टाफ पर कार्य चल रहा है ऑफिस में। तो इस वजह से जो है धीरे धीरे जो है कंट्रोल किया जा रहा है। जैसे पहले आईटीआई को कंट्रोल किया गया, उसके बाद जो है पॉलिटेक्निक को किया गया, अब जो है paramedical को कंट्रोल किया जाएगा। अगर ये राजनीतिक के तहत नहीं हुआ होगा तो, अगर ये राजनीतिक के तहत हुआ है तो आपका जो counselling है वो नहीं भी हो सकती है, ठीक है दोस्तों। क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर देख लीजिए पीई का जो आपके साथ पॉलिटेक्निक वाला हुआ था उनका भी डेट दे दिया गया। उसके बाद जो था आईटीआई का आप लोग से लास्ट में हुआ उनका भी डेट दे दिया गया, इसका क्यों नहीं दे रहा, ठीक है। तो इसका एक ही मकसद है, या तो इनको नया वाला जो एग्ज़ाम होगा जून में उनमें इनको मर्ज कर दिया जाएगा, क्योंकि अब किसी भी अगर कॉलेज में एडमिशन लेंगे तो सिर्फ सिक्स मंथ में जो है सिलेबस पूरा नहीं होगा। उसके बाद फिर नया स्टूडेंट आ जाएंगे पार्ट वन के ही, तो फिर उनको कहाँ एडजस्ट किया जाएगा। तो इसको लेकर के बोर्ड में थोड़ी सी इस पर मंथन चल रही है कि क्या कैसे किया जाए। और साथ ही जो है नया स्टूडेंट आएगा तो उनके लिए भी तो जगह बनानी है, और अगर नहीं बनानी है तो फिर इन स्टूडेंट का जो है जल्दी से जल्दी counselling करवा के सिक्स मंथ में ही हो या फाइव मंथ में ही हो, जल्दी से जल्दी इन लोग का कोर्स पूरा करवा देना एक ईयर का। तो बस इन्हीं दो बातों पर चर्चा हो रही है, इसी वजह से आप लोग की counselling में टाइम लग रहा है। I hope कि इस नोटिस से आप लोग संतुष्ट नहीं हुए होंगे कि आप लोग को जो जानकारी चाहिए कि आप लोग का counselling कब होने वाला है वो जानकारी नहीं मिला होगा। लेकिन एक्चुअल बात यही है, counselling के डेट में लेट होने के कारण जो वजह है वो यही है, यही दो कारण से जो है आप लोग की counselling नहीं हो रही है। और यूट्यूब पे हर जगह रहता फैल चुका है कि इस डेट में होगा, अब आ जाएगा, तब आ जाएगा, तो ऐसी कोई बात नहीं है। जब तक कि बोर्ड की तरफ से ऑफिशियल नोटिस नहीं आता है तब तक आप लोग किसी पर भरोसा मत कीजिए, ठीक है। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग को थोड़ी सी समझ में आई होगी किस वजह से नहीं हो रहा है।